नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Creative Zone में। तो आज मैं फिर से आपके लिए सिंधी का एक नया डिज़ाइन लाई हूँ, जो दिखने में बहुत ही खूबसूरत है और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक कर दीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे दबा दे। अगर आपको मेरे वीडियो के बारे में कोई भी राय हो या कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए मैं अब अपने वीडियो की शुरुआत करती हूँ।
आज के डिज़ाइन का ग्राफ इस तरह से। इससे पहले के वीडियो में मैंने आपको स्टार बनाना सिखाया था, जिसके इस तरह से कॉर्नर थे। आज मैं इसमें एक्स्ट्रा फिर से एक डायमंड लगा रही हूँ। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने इस पॉइंट में अपने नीडल को निकाल लिया। अब जैसे जैसे मेरा ग्राफ जाएगा बस वैसे वैसे जाना, यानी हमें अब यहाँ से यहाँ आना, तो यहाँ से आएंगे तो मैं ठीक ग्राफ से थोड़ा सा पीछे नीडल को डालेंगे, इस तरह से ग्राफ के पास निकाल लेंगे। और अब हम यहाँ से आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से ग्राफ से थोड़ा पीछे नीडल को डालते हुए ग्राफ के पास निकाल लेंगे। अब हमें यहाँ से यहाँ पर आना, तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए ग्राफ के पीछे नीडल को डालते हुए ग्राफ के पास निकाल लेना है। फिर थ्रेड को हमें अपने नीडल के आगे इस तरह से रखना है। फिर हमें यहाँ से यहाँ आना है। जैसे जैसे मेरा ग्राफ जा रहा है बस वैसे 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 आपको जाना है। फिर हमें यहाँ से यहाँ आना है क्योंकि मेरा ग्राफ अभी यहाँ है। और अब हमें यहाँ से यहाँ पे आना, तो जब हम यहाँ से आएंगे तो हमें अपने नीडल को इस तरह से इस थ्रेड के नीचे से लेकर आना है। यहाँ भी इसी तरह से बस यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ हमें तो देखिए इसी तरह से हम इसके चारों तरफ बना लेंगे। अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो यहाँ से हमें इसके ऊपर से यहाँ भी इसके ऊपर से और इस वाले थ्रेड के नीचे से हमें नीडल को निकाल लेना है। और ठीक यहाँ पे हमें इस तरह से नीडल को डालते हुए अब हम यहाँ पे अपने नीडल को निकालेंगे। तो यहाँ पे हमें इसके ऊपर से और यहाँ पे इसके नीचे से जाना है। तो बस इसी तरह से बस अप एंड डाउन का ध्यान रखते हुए हमें इसे बना लेना। अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे और फिर यहाँ आएंगे और फिर हमें यहाँ से यहाँ पर आना है। तो देखिए इस तरह से हमें यहाँ आना है। जैसे जैसे मेरा ग्राफ जा रहा है बस वैसे वैसे जाना। और यहाँ से हमें देखिए इस तरह से इसके नीचे से फिर ऊपर से फिर नीचे से इस तरह से ऑल्टरनेट करना है। फिर हमें ग्राफ के अनुसार जाना है। फिर यहाँ से यहाँ और फिर हमें यहाँ से यहाँ आना है और फिर यहाँ भी इसी तरह से पहले के नीचे से फिर ऊपर से फिर नीचे से फिर ऊपर से। तो देखिए इसी तरह से हमें इसे बना लेना है। फिर हमें यहाँ से यहाँ, फिर पहले वाले थ्रेड के नीचे से नीडल को डालते हुए ठीक यहाँ पे हमें नीडल को इस तरह से नीचे कर लेना है। तो देखिए मेरा यहाँ पे पहला और दूसरा स्टेप बनकर तैयार है। अब मैं बताऊंगी कि तीसरे स्टेप में क्या करना है। मैंने अपने नीडल को इस तरह से यहाँ पे, यहाँ पे इस क्रॉस के पास निकाल लिया है और यहाँ से अब हमें यहाँ आना है। तो देखिए इस तरह से हमें यहाँ आना है, फिर यहाँ से हम इस वाले क्रॉस में आएंगे और फिर यहाँ से अब हमें यहाँ आना है। तो देखिए फिर इसके बीच से हमें नीडल को निकालना है, पहला वाला थ्रेड उठाना है, फिर हमें इसके बीच से नीडल को निकालेंगे, पहला वाला थ्रेड उठाएंगे, फिर यहाँ से हमें अपने नीडल को निकालना है, पहला वाला इस तरह से थ्रेड को उठा लेना है। यानी कि यहाँ पे चार थ्रेड है तो हमें पहले और ये जो तीसरा थ्रेड है इसे उठाना है और यहाँ पे आना, तो यहाँ भी इसी तरह से हम पहले वाले थ्रेड को उठाएंगे, फिर हमें यहाँ से यहाँ आना है, इसको ट्रायंगल में आएंगे, फिर हमें इस वाले ट्रायंगल में, तो इस, इसी को इसी तरह से देखिए हर कॉर्नर के बीच से हमें नीडल को निकाल लेना है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा ग्राफ बना है ताकि आपको अच्छे से समझ में, वरना आप इसका जितना छोटा-छोटा ग्राफ बनाएंगे उतना खूबसूरत लगेगा। तो बस इस तरह से आपको हल्का सा थ्रेड को इस तरह से लूज रखना है, पहले और तीसरे वाले धागे को इस तरह से अपने नीडल पे उठा लेना। तो अब हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए हर क्रॉस के बीच से बस हमें अपने नीडल को निकालते जाना है। फिर यहाँ से यहाँ आएंगे, पहले वाले के नीचे से निकालेंगे और ये जो पहला वाला थ्रेड है इसे हमें उठा लेना है और यहाँ से अब हम यहाँ जाएंगे। बस इसी तरह से हमें पूरे चारों तरफ इसी तरह से पूरा स्टार जो है हमें इस तरह से कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए चार धागा होगा तो पहले वाले धागे और तीसरे वाले धागे के नीचे से फिर हमें ये वाला धागा उठाना, फिर यहाँ से आना है और फिर यहाँ से हमें यहाँ आना है। तो बस बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। और ये जैसा आप देख रहे हैं ये डिज़ाइन बहुत छोटा मोटिव है। इसे आप बूटे के रूप में ऑल ओवर ड्रेस में कहीं भी, साड़ी में, सूट में, दुपट्टे में कहीं भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहे तो इसके सेंटर में मिरर लगा लीजिए जिससे ये और भी खूबसूरत लगेगा।
फिर हमें यहाँ से यहाँ और फिर यहाँ से यहाँ, बस एक ट्रायंगल से दूसरे ट्रायंगल में हमें आना है। फिर यहाँ से इस डायमंड में आ जाएंगे, फिर पहला वाला थ्रेड उठाएंगे, फिर हमें इसके बीच से अपने नीडल को एक एक करके निकालते जाना है। फिर इस तरह से देखिए चार धागा है तो हमें पहले और तीसरे थ्रेड को उठा लेना है। फिर हमें यहाँ आना है और यहाँ से अब हमें यहाँ आना है। तो यहाँ भी इसी तरह से इस कॉर्नर से हमें उठाते हुए अब हम एक ट्रायंगल से दूसरे ट्रायंगल में और फिर लास्ट में हमें इस तरह से इस डायमंड में आना है और बस एक एक करके थ्रेड को उठाते जाना है। अब देखिए अब हमें यहाँ पे इस तरह से अपने नीडल को इस क्रॉस के पास से इस तरह से देखिए हम निकाल लेंगे और फिर यहाँ से अब हमें एक पूरा सर्कल बनाना है यहाँ से। तो देखिए ये पहला वाला थ्रेड हमें यहाँ पे इस तरह से ये जो पहला वाला थ्रेड है इसे उठाना है और इसे हमें अपने नीडल पे उठा लेना है इस तरह से। तो देखिए मैंने इस तरह से अपने नीडल को ठीक यहाँ पे हमें अपने नीडल को नीचे कर लेना है और यहाँ से अब हमें यहाँ पे निकाल लेना अपने नीडल को। और फिर इस तरह से देखिए चार धागा हो गया हर ट्रायंगल में। तो बस आपको इसी तरह से ऑल्टरनेट करना है, यानी कि पहले और तीसरे वाले धागे को हर डायमंड में आपको इस तरह से नीडल पे उठा लेना है। यहाँ भी उठाएंगे और फिर हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से पहला और ये जो तीसरा वाला धागा इसे हमें उठा लेना है। तो इसी तरह से हमें हर ट्रायंगल में बस पहला और ये जो तीसरा वाला धागा है इसे उठाते जाना है। अब हम यहाँ पे आएंगे, यहाँ भी इसी तरह से देखिए पहले और तीसरे वाले धागे को उठा लेते हैं और ठीक इसी जगह हमें अपने नीडल को इस तरह से डाउन कर लेना है। ठीक है, इस तरह से हल्का सा लूज रखते हुए देखिए मेरे ये डिज़ाइन यहाँ पर बनकर तैयार है। तो देखिए मैंने यहाँ पे मिरर को इस यहाँ पे चिपका लिया है। तो देखिए मिरर लगने के बाद ये कितना खूबसूरत लग रहा है और इसे बनाना कितना ही आसान था। अगर आज का मेरा ये डिज़ाइन पसंद आए तो आप इसे ज़रूर शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।